सो हेलो दोस्तों, welcome to engineers ka adda. तो कल हम लोग green energy and technology पढ़ रहे थे। इसमें हमने कल renewable energy और कन्वेंशनल एनर्जी के बारे में पढ़ा था। तो आज हम लोग उस टॉपिक को आगे करते हैं और वो हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट था। आज का टॉपिक भी हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट ही है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे ग्लोबल energy scenario के बारे में और energy scenario इंडिया में क्या है। आज हम पढ़ेंगे hydrogen energy के बारे में, थोड़ा सा Bio Fuel Cells पे भी नज़र डालेंगे। ये सब चीज़ पे आज हम थोड़ा डिस्कशन करेंगे और इससे आपका आज ये लेक्चर के बाद आपका जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है वो आज कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं ग्लोबल energy scenario. अब ग्लोबल energy scenario अभी के टाइम पे क्या चल रहा है कि अभी के टाइम पे जैसे आपको पता है कि हम लोग फॉसिल फ्यूल्स का यूज करते हैं। अभी के टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, फॉसिल फ्यूल्स का यूज करते हैं, जिसमें आपका कोल हो गया, ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया। ये सब क्या है, ये सब हिस्टोरिकली मतलब बहुत पहले से चलते हुए आ रहा है और ये डोमिनेट कर रहा है। अभी के टाइम पे भी जितना भी पावर प्लांट चल रहा है या जहाँ से भी बिजली वगैरह बन रहा है, हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी भी उसी चीज़ को यूज कर रहे हैं जो बहुत पहले से चलता हुआ आ रहा है। किसी भी कंट्री के ग्रोइंग में सबसे बड़ा रोल अभी तक फॉसिल फ्यूल्स का ही रहा है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बहुत बार ये चीज़ को रिपीट किया हूँ और अभी भी रिपीट कर रहा हूँ कि ये कब तक चलेगा, ये एक न एक दिन तो पक्का ख़त्म हो जाएगा। और इससे क्या हो रहा है ना कि आपका ग्लोबल एनर्जी यानी जो भी ग्लोबल एनर्जी अभी पूरे वर्ल्ड यूज कर रहा है उसमें अभी तो ये खैर डोमिनेट कर ही रहा है। ये क्या कर रहा है कि आपका पॉल्यूशन भी कर रहा है, आपका इन्वायरमेंट भी ख़राब हो रहा है, जो आपका कोल यूज कर रहे हैं आप, ऑयल यूज कर रहे हैं, नेचुरल गैस यूज कर रहे हैं, उसके वजह से। तो इसके लिए हम लोग हम लोग क्या किए हैं कि renewable energy का यूज करना स्टार्ट किए हैं, जिसमें सोलर है, विंड है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक है, जियो थर्मल पावर प्लांट है। ये सब का यूज हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट को कम किया जा सके। और इसके वजह से क्या होगा कि आपका कॉस्ट भी कम आएगा, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे बिजली का दर दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि कोल का रेट बढ़ रहा है, आपका जो रनिंग कॉस्ट है थर्मल पावर प्लांट का, सबका रेट बढ़ रहा है, इस वजह से आपका बिजली का रेट बढ़ रहा है। तो और वो सस्टेनेबल भी नहीं है लॉन्ग टाइम के लिए, क्योंकि एक टाइम पे वो ख़त्म हो जाएगा। तो हमें इन सब चीज़ों पे आना पड़ेगा, क्योंकि कोल जब नहीं होगा तो बिजली कहाँ से बनेगा। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो अभी से ही उसका सॉल्यूशन खोजा जा। जो इन्वायरमेंटल पे इम्पैक्ट हो रहा है, आपके इन्वायरमेंट पे जो इम्पैक्ट हो रहा है वो भी बहुत कम होगा और कॉस्ट भी डिक्रीज होगा। आईईए का एक रिपोर्ट ये बोलता है कि जो renewable energy है वो है दिन पर दिन कंटिन्यू ग्रो कर रहा है। हम लोग भी देख रहे हैं डे टू डे लाइफ में, हम लोग को भी दिख ही रहा है कि जो एनर्जी वो दिन पर दिन क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है। इसमें आपका सोलर वोल्टेइक सेल, अभी तो फिलहाल आप जहाँ किसी के घर में तो खैर सोलर अभी बहुत कम लोगों के घर में इंस्टॉल हुआ है, लेकिन आप देख रहे होंगे कि फ़िलहाल तो आप स्ट्रीट लाइट वगैरह में ही देख लीजिए, या अगर आप कॉलेज वगैरह में पढ़ते होंगे या किसी बड़े इंस्टीट्यूशन वगैरह में होंगे तो ज़रूर वहाँ पे छत पे सोलर रखा हुआ होगा, बहुत बड़ा अमाउंट में सोलर फिट किया गया होगा जो बैटरी में उसको स्टोर करके इलेक्ट्रिसिटी को और आगे यूज करने के लिए उसको यूज किया जा रहा होगा। और क्या है कि इससे आपका पावर का एक्सपेंशन भी हो जाएगा, आपका पावर भी एक्सपेंशन हो जाएगा। फिलहाल तो हम लोग, अगर मैं टॉपिक से हट के थोड़ा बोलूँ तो ये जो सोलर है, आपका विंड है, हाइड्रो पावर प्लांट है, इस सब का यूज हम लोग क्या करते हैं, ये सब का जो यूज है हम लोग, जैसे आपका हाइड्रो पावर प्लांट हो गया तो इस सब का यूज हम लोग क्या करते हैं, सेकेंडरी के लिए करते हैं। जैसे कि अभी आपका थर्मल से बिजली बन रहा है, शाम के टाइम में क्या होता है, जैसे शाम का टाइम हुआ, इवनिंग का टाइम में आपका क्या होता है, लोड जो होता है वो बहुत बढ़ जाता है, लोड होता है बढ़ जाता है। थर्मल पावर प्लांट जो है वो उन लोड को देने में, उस कैपेसिटी को फुलफिल करने में वो सक्षम नहीं हो पाता है। तो उस टाइम पे हम लोग क्या करते हैं कि सोलर पावर, जो आपका सोलर पावर प्लांट हो गया या आपका हाइड्रो पावर प्लांट हो गया या आपका bio fuel cells हो गया, जो भी हो गया, उनसे हम लोग क्या करते हैं, उसके जो डिमांड होता है शाम के टाइम में या जो भी जो पीक डिमांड होता है उस टाइम में हम लोग उस चीज़ को उस चीज़ से फॉलो फुलफिल करते हैं। अब लेकिन इसको हम लोग को प्राइमरी बनाना है, क्योंकि एक टाइम पे आपको पता है कि वो चीज़ ख़त्म हो जाएगा, तो हमें इसे प्राइमरी बनाना है। और इसका लोग जो है इसमें इंटरेस्ट दिखा भी रहे हैं, क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसके वजह से कॉस्ट भी बहुत लग रहा है, इसलिए चैलेंजेस तो बहुत है। आप यहाँ पढ़ लीजिएगा एक बार चैलेंज। मैं वैसे ये जो पीडीएफ है मैं इसको नोट्स में मैं इस पीडीएफ का नोट्स आपको ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और आज जो अभी ये टॉपिक पढ़ने आ रहे हैं, इससे पहले प्लीज़ आप इसके पिछला वाला लेक्चर देखिएगा, मैं ऊपर में कहीं आई बटन पे वो दे दूंगा और आपको इंड स्क्रीन पे भी मिल जाएगा, तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा। इसके पहले मैंने रिन्यूएबल और कन्वेंशनल एनर्जी को समझाया है, वो आप समझ के आएगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि ग्लोबल Energy Scenario क्या है अभी इंडिया का और अभी क्या चल रहा है, ये आपको अच्छे से समझ में आएगा। पहले वो समझ के आइएगा तो, तो पहले आप जाके वो पढ़ लीजिए, फिर आइएगा ये वाला वीडियो देखने। और जो जिन्होंने देख लिया है वो इसको देखिए, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही जो आगे वीडियो है वो आती रहेंगी। और ये जो सब्जेक्ट है आपका green energy and technology, वो मैं कंप्लीट कर दूंगा। और ये, ये वाला जो लेक्चर है इसके बाद वो एक मॉड्यूल आपका ख़त्म हो जाएगा, जो इंट्रोडक्शन पार्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। चलिए हम लोग energy scenario of india पे आते हैं। अब सबको पता है कि एनर्जी का जो इंडिया का जो एनर्जी है वो बहुत फास्टली ग्रो कर रहा है, सबको पता है, क्योंकि कोई देश ग्रो कर रहा है तो सबसे सबसे इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ होता है इलेक्ट्रिसिटी का। अब आपने कुछ दिन पहले किसी ने न्यूज़ पढ़ा होगा या कोई न्यूज़ पढ़ता होगा तो उसे पता होगा कि एक सर्वे आया था, उसमें यह बोला जाता है कि सैटेलाइट से ऊपर जो सैटेलाइट है अगर उससे जिस कंट्री में सबसे ज़्यादा प्रकाश दिख रहा है के फ़ोटो से ऊपर से, वो कंट्री सबसे ज़्यादा डेवलपिंग है। क्यों? क्योंकि ऑफकोर्स बात है, जिस कंट्री में हर जगह पे बिजली होगा वो कंट्री खुद पे खुद डेवलप्ड रहेगा, क्योंकि जब कंट्री डेवलप्ड होगा तभी ना हर जगह पे बिजली पहुंचा पाएगा। तो हमारा इंडिया भी इस लिस्ट में बहुत ऊपर आता है और हम लोग पिछले बहुत डिकेड से इस चीज़ पे काम कर रहे हैं। और आज हम लोग के इंडिया में जो एनर्जी है वो दिन पर दिन, कंजप्शन भी दिन पर दिन बढ़ा है, ये है।
इंडियन गवर्नमेंट जो है अभी जो फिलहाल अपने इंडिया का बात करें तो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी को बढ़ाए हैं। इसमें आपका 175 गीगावाट हम लोग सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से बना रहे हैं, ये 2022 का डेटा बोल रहा है। और हम लोग का ये टारगेट है, जैसे एक 175 गीगावाट हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी का बना रहे हैं, 2022 का डेटा है, और 2050 गीगावाट हम लोग को 2030 तक का टारगेट लेके चल रहे हैं कि हम लोग को 2050 गीगावाट सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से बनाना है, जिसमें आपका solar, wind, hydro, biofuels, hydrogen cells, यही सब रहेगा। अब सोलर एनर्जी जो है वो वो भी रिमार्केबल ग्रोथ कर रहा है, साल दर साल बढ़ते जा रहा है। लार्ज स्केल में सोलर इंस्टॉलेशन किया जा रहा है, बहुत लोग रूफटॉप पे लगा रहे हैं सोलर को। अभी मैं आपको एक टॉपिक से हट के एक बात बताऊं तो अभी आप क्या है, अब अगर आप सोलर को सोलर को अगर आप छत पे इंस्टॉल कर लेते हैं, है ना, सोलर को अगर आप छत पे इंस्टॉल कर लेते हैं तो उससे क्या है कि एक तो आप छत पे इंस्टॉल कर लिए, आपने बैटरी में पावर को भर लिया, क्या है कि आपका चल रहा है और आपने बिजली का कनेक्शन भी ले रखा है। अगर आपका पावर बच जा रहा है या जो पावर यूज हो रहा है उसके अलावा पावर बच जा रहा है तो वो पावर आप वापस भेज सकते हैं। अभी ये बहुत जगह पे चालू नहीं हुआ है, पर एमपी साइड, मध्य प्रदेश साइड में ये सब चीज़ चालू हो गया। तो जो पावर आपके पास बच रहा है वो पावर आप भेज सकते हैं वापस ग्रिड, ग्रिड फिर उस पावर को यूटिलाइज कर लेगा। तो एक तरह से आप पावर ले भी रहे हैं और पावर दे भी रहे, दे भी रहे हैं। और जैसे कि आपका मान लीजिए कि नहीं हुआ, बिजली आपका नहीं उतना बन पाया सोलर से, तो आप ग्रिड से पावर ले लिए, या जो आपके यहाँ बिजली है तो उससे पावर ले लिए, तो आपका कुछ बिजली बिल उठेगा। लेकिन आपने जो पावर भेजा वो भी तो उसमें माइनस होगा, और उसमें माइनस होने के बाद अगर आपने एक्स्ट्रा पावर दिया है तो गवर्नमेंट आपको इस चीज़ के लिए पे करेगी। तो ये सब चीज़ अभी धीरे धीरे बन रहा है, लोग खुद बिजली बना रहे हैं। ये आप पढ़ लीजिएगा, ये सब ये, ये सब आप पढ़ लीजिएगा, मैं इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। Hydrogen energy के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। अब Hydrogen Energy जो है ये बहुत इम्पैक्ट डालेगा Green energy पे, क्योंकि कल मैंने बताया था कि जितना अमाउंट कोल हम लोग बर्न करते हैं, जितना बिजली जनरेट करते हैं, उसका टेन परसेंट, जितना हम लोग हंड्रेड परसेंट मान लीजिए कोल से हम लोग अगर कुछ बिजली जनरेट कर पा रहे हैं तो उतना ही बिजली हम लोग मात्र उसका टेन परसेंट अगर हाइड्रोजन यूज़ करेंगे तो उतना बिजली हम लोग जनरेट कर पाएंगे। हाइड्रोजन को तो बहुत वर्सेटाइल और क्लीन एनर्जी माना जाता है, क्योंकि पॉल्यूशन फ्री भी आप इसको बोल सकते हैं। और ज़्यादातर Hydrogen Energy का यूज हम लोग बहुत सारा Fuel Cells वगैरह में भी करते हैं, आजकल ट्रांसपोर्टेशन में भी कर लेते हैं। Can be produced through various methods including electrolysis of water using renewable energy, green hydrogen, steam methane reforming और through other processes। ये आप देख लीजिएगा। Green energy जो है वो प्रोड्यूस होता है, Green energy का नाम ही है कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है। और ये आप देख सकते हैं, मैंने Green energy का फोटो यहाँ पे लगा दिया है, इसमें आप देख सकते हैं। आगे हम लोग आते हैं Fuel Cells पर।
अब Fuel Cells क्या है? Fuel Cells आप जिन मेनली बैटरी वगैरह देखे हैं, बैटरी लीड एसिड बैटरी वगैरह जो आप यूज करते हैं, उसी टाइप का Fuel Cells भी है। Fuel Cells में क्या है कि उसके अंदर इलेक्ट्रोकेमिकल डिवाइस है फ्यूल सेल एक, जो केमिकल एनर्जी फ्यूल का जो होता है उसको हाइड्रोजन बोलते हैं और उसको डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देता है या हीट में कन्वर्ट कर देता है। ये ऑपरेट करता है इफिशियंटली और आराम से आपका सिर्फ वाटर और हीट बाई प्रोडक्ट मिल के हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल बना के यूज करता है। फ्यूल सेल का बहुत सारा एप्लीकेशन है। ये एक, एक तो एक आपका स्टेशनरी पावर है, ये आप कहीं भी लगा सकते हैं, इसको आप बैकअप पावर की तौर पे यूज़ कर सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में यूज़ कर सकते हैं इसको। फ्यूल बैटरी जो आजकल आ रही है, आप लोग देखे होंगे, मैं कंपनी का नाम नहीं लूँगा, पर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है वो सब Fuel Cells का ही यूज कर रही हैं। कितने लंबे टाइम तक आप कैसे चलाइएगा, और Fuel Cells जो है वो ज़्यादा कैपेसिटी और ज़्यादा पावर को सह सकती है, इसीलिए उसको इसमें यूज किया जाता है। इस पर अभी रिसर्च डेवलपमेंट बहुत चल रहा है। ये रहा आपका फ्यूल सेल, आप देख सकते हैं। इधर से हम लोग फ्यूल इंजेक्ट करेंगे, इधर से जो एक्सेस फ्यूल और वाटर होगा वो निकल जाएगा, इधर से एयर देंगे और एक्सेस एयर जो होगा वो इधर से निकल जाएगा। इसमें क्या है कि आपका अंदर में जो है वो ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हैं, ये वाला पोर्शन, ये एनोड है, ये वाला कैथोड है, ये वाला पोर्शन एनोड है, कैथोड है, बीच में इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन भरा हुआ है, इसमें रिएक्शन होता है और ऐसे ही आपका ये इधर से करंट जा रहा है और इधर से ये कंप्लीट कर रहा है, इसके बीच में आप लोड लगा के ले सकते हैं पावर को। आगे हम लोग आते हैं बायोफ्यूल्स। बायोफ्यूल्स जो है वो बायोमास सोर्स है, जैसे कि प्लांट हो गया, एग्रीकल्चर वेस्ट हो गया, एल्गी हो गया और ऑर्गेनिक वेस्ट हो गया, उससे हम लोग बायोफ्यूल्स को बनाते हैं। आप लोग सुन रहे हैं हमको बायोफ्यूल्स के बीच हम लोग गन्ना, गन्ना का खेती से सुन रहे हैं। गन्ना से हम लोग क्या बना रहे हैं, इथेनॉल बना रहे हैं, जो आजकल पेट्रोल डीजल में ब्लेंड किया जा रहा है, ब्लेंडिंग इथेनॉल को मिक्स किया जा रहा है। उससे हम लोग का फ्यूल का एक तो कॉस्ट घट रहा है और ऊपर से वो पॉल्यूशन भी बहुत कम कर रहा है। तो बायोफ्यूल्स का भी आजकल बहुत यूज़ किया जा रहा है। कॉमन टाइप के बायोफ्यूल्स देख सकते हैं, इथेनॉल है, बायोडीजल है, बायोगैस है, ये सब बायोफ्यूल्स के कैटेगरी में आता है। अब एडवांस बायोफ्यूल जो है वो नॉन फूड बायोमास से प्रोड्यूस किया जाता है या वेस्ट मटेरियल से प्रोड्यूस किया जाता है। ओवरऑल जो bio fuel है उसका जो प्रोडक्शन है वो बहुत सस्टेनेबल है, आराम से बायोफ्यूल्स बन जाता है, या एक तरह से बोले तो वेस्ट ही है ना, वो तो गार्बेज ही है आपका, उससे हम लोग बना रहे हैं फ्यूल, बताइए उससे फ्यूल बना रहे हैं तो आराम से कोई दिक्कत नहीं है हम लोग को। उसके बाद हम लोग बायोफ्यूल्स के थोड़ा पिक्चर यहाँ पे देख लीजिए। बायोफ्यूल्स, बायोफ्यूल्स में आपका जूट आ गया, वीट का पेड़ आ गया, यही सब आता है, ये सब आप देख रहे हैं, कोकोनट हो गया, सनफ्लावर हो गया, मतलब जनरली जो प्लांट का वेस्ट है उससे हम लोग बायोफ्यूल बनाते हैं, या तो इथेनॉल ब्लेंड कर लिए या डायरेक्ट बायोडीजल हम बना लिए। तो ये था आपका पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट। ये आपका मॉड्यूल वन खत्म होता है दो लेक्चर में, पिछला लेक्चर भी आप देख लीजिएगा, और मॉड्यूल वन खत्म होता है जिसमें मैंने आपको समझाया ग्लोबल Energy Scenario को, energy scenario of india को, Hydrogen Energy को, Fuel cells को और बायोफ्यूल्स को। अगर आपको कोई दिक्कत है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूँगा। और ऐसे ही लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.